बिहार में बीजेपी सत्ता से बाहर हो चुकी है और लोकप्रियता के मामले में भी बीजेपी जेडीयू से पिछड़ती जा रही है। जेडीयू बिहार में विधायकों की संख्या के मामले में भले ही तीसरे नंबर पर हो, लेकिन सीएम Nitish Kumar ने लोकप्रियता के मामले में सभी को पछाड़ रखा है और शायद यही कारण है कि उनके सियासी बयान की दिल्ली से पटना तक खूब चर्चा होती है। इसी के तहत नीतीश अब कुछ ऐसा कह गए हैं कि जिसने बीजेपी के फैलाए झूठ को बेनकाब कर दिया है। तो ऐसा क्या कहा है Nitish Kumar ने, देखिए इस रिपोर्ट में। सीएम Nitish Kumar ने पिछले साल कहा था कि जब बिहार में 2025 में अगला विधानसभा चुनाव होगा तो राष्ट्रीय जनता दल के युवा नेता राज्य में सत्तारूढ़ महागठबंधन का नेतृत्व करेंगे। नीतीश के इस बयान से बिहार की राजनीति में भूचाल आ गया था और संसदीय बोर्ड के प्रमुख Upendra Kushwaha ने ये आरोप लगाते हुए इस्तीफा दे दिया था कि सीएम ने गठबंधन करते हुए अपने कट्टर प्रतिद्वंदी और राजद प्रमुख लालू प्रसाद के साथ एक सौदा किया है, जिसके बाद जेडीयू ने अपने रास्ते अलग कर लिए। बीजेपी और जेडीयू को अलग हुए एक साल से भी ज्यादा का समय हो चुका है, लेकिन दोनों पार्टी के नेताओं के बीच बयानबाजी का दौर अपने चरम पर है। अब हाल में जब सीएम नीतीश ने कहा कि उनके बीजेपी नेताओं के बीच सिर्फ व्यक्तिगत संबंध है, तो बीजेपी नेताओं ने यहां तक कह डाला कि वो एक बार फिर से पलटी मारने की सोच रहे हैं, जिसके बाद अब Nitish Kumar ने बीजेपी की बोलती बंद कर दी है। दरअसल Tejashwi Yadav की मौजूदगी में पत्रकारों से बात करते हुए नीतीश ने उनके कंधे पर हाथ रखा और कहा, अब ये बच्चा मेरे लिए सब कुछ है। ये इशारा राज्य के राजनीतिक हलचलों में चर्चा का विषय बन गया है। जब पत्रकारों ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अखिलेश प्रताप सिंह से इस बारे में प्रतिक्रिया मांगी तो उन्होंने कहा, मुझे नहीं लगता कि सीएम ने जो कुछ कहा है उसमें कोई आश्चर्य की बात है। कृपया याद रखें कि मुख्यमंत्री ने इससे पहले भी यह स्पष्ट किया है कि वह चाहेंगे कि तेजस्वी अगले चुनावों में नेतृत्व करे। युवा नेता 2020 में पहले ही अपनी क्षमता साबित कर चुके हैं, जब उन्होंने प्रचार अभियान का नेतृत्व किया था और महागठबंधन जीत के काफी करीब पहुंच गया था। गौरतलब है कि इससे पहले भी नीतीश तेजस्वी को लेकर के ऐसा इशारा कर चुके हैं और अब एक बार फिर नीतीश ने ये बात कहकर के बीजेपी के फैलाए जा रहे झूठ का करारा जवाब दिया है। db live ki report.